नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV और मैं हूं आपके साथ निशा। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। बिहार दिवस को लेकर bhagalpur जिला प्रशासन की ओर से सैंडिस कंपाउंड समारोह का आयोजन किया गया, जिसका विधिवत उद्घाटन सांसद अजय कुमार मंडल, जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन, महापौर doctor Vasundhara Lal, S S P Anand Kumar, D D C Kumar Anurag, नगर आयुक्त योगेश कुमार सागर, जिला परिषद अध्यक्ष अनंत कुमार समेत कई अतिथियों ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर किया। इसके बाद सभी अतिथियों ने विभिन्न विभागों द्वारा लगाए गए स्टॉल का अवलोकन किया और सभी को बिहार दिवस की बधाई देते हुए लोगों से बिहार का सम्मान बढ़ाने की बात कही। वहीं कार्यक्रम के दौरान डी एम और सांसद समेत गणमान्य लोगों ने विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले बच्चों, खिलाड़ियों और कलाकारों को सम्मानित किया। इसके बाद सांस्कृतिक कार्यक्रम की शुरुआत हुई, जिसमें किलकारी के बच्चों के द्वारा बिहार राज्य गीत की प्रस्तुति दी गई, जबकि कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय समेत कई विद्यालयों के छात्र छात्राओं और स्थानीय कलाकारों ने नृत्य, गायन एवं नाटक की प्रस्तुति देकर वहां मौजूद लोगों का मनोरंजन किया। वहीं बिहार दिवस समारोह का मुख्य आकर्षण सैंडिस कंपाउंड मैदान में लगा स्टॉल रहा, जहां लगी प्रदर्शनी को देखकर सभी ने खूब सराहना की। इधर विभिन्न विभागों एवं संस्थाओं के द्वारा कई तरह की प्रदर्शनी लगाई गई थी, जबकि जिले के कई सरकारी भवनों और कार्यालयों को रंग बिरंगे रोशनी से सजाया गया। इसके अलावा कई स्कूल कॉलेज की ओर से भी बिहार दिवस को लेकर कई सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें बच्चों ने बिहार दिवस से जुड़े कार्यक्रम की प्रस्तुति देकर लोगों का मन मोह लिया। इस दौरान बिहार की उपलब्धियों के साथ गौरवमयी अतीत एवं इतिहास को याद करते यहां से विश्व को संदेश देने वाले महात्माओं और महान विभूतियों को भी नमन किया गया। मौके पर जिला परिषद के उपाध्यक्ष प्रणब कुमार, उप महापौर doctor Salauddin Hasan, S D M Dhananjay Kumar, city D S P Ajay Chaudhary समेत कई पदाधिकारी, अतिथि और काफी संख्या में bhagalpur वासी मौजूद रहे।
सभी जिलावासियों को बिहार दिवस की सबसे पहले तो ढेर सारी शुभकामनाएं। और आप लोग देख रहे हैं कि बिहार दिवस से संबंधित जो कार्यक्रम का आयोजन है वो इस वर्ष हम लोग सैंडिस कंपाउंड में करा रहे हैं। और हम लोगों का प्रयास है कि इस बार मैक्सिमम जो है वो हम लोग मौका दें स्थानीय कलाकारों को, स्कूल के बच्चों को। तो अभी आप लोगों ने देखा कि चाहे वो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की बच्चियां हों या अन्य सरकारी विद्यालय महाविद्यालय के स्टूडेंट्स हों, उन्होंने काफ़ी अच्छा जो है प्रस्तुतिकरण दिया है। और ये कार्यक्रम आज भी चलेगा और कल भी जो है इस कार्यक्रम को जो है संपन्न कराया जाएगा विभिन्न कार्यक्रमों की प्रस्तुति के बाद। इसके अतिरिक्त बहुत सारे स्टॉल यहाँ पे जो है स्टॉल्स लगे हुए हैं, जिसमें बहुत ज्ञानवर्धक सूचनाएं उपलब्ध हैं। सैंडिस कंपाउंड में जो भी लोग, युवा युवतियां घूमने आएंगे तो उन स्टॉल्स को देख करके काफ़ी कुछ सीख और समझ सकते हैं और जो ये कार्यक्रम चलेगा उसका भी भरपूर आनंद उठा सकते हैं।
बिहार दिवस के अवसर पर bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड में आयोजित समारोह के दौरान खेलो इंडिया समेत विभिन्न खेल प्रतियोगिताओं में बेहतर प्रदर्शन करने वाले और मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया। वहीं इस दौरान बिहार थांगटा की ओर से खेलो इंडिया यूथ गेम्स की प्रतियोगिता में शामिल होने वाले खिलाड़ियों को भी डी एम और सांसद समेत कई अतिथियों ने सम्मानित किया। इसको लेकर बिहार थांगटा संघ के महासचिव विकास कुमार झा ने बताया कि bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड में बिहार दिवस कार्यक्रम के दौरान अलग अलग प्रतियोगिता में बेहतर खेल दिखाने वाले थांगटा के तीन खिलाड़ियों को सांसद और पदाधिकारियों ने सम्मानित किया, जिससे बच्चों का मनोबल और ऊंचा हुआ है और आने वाले दिनों में और अच्छा खेल दिखाकर खिलाड़ी बिहार और bhagalpur का सम्मान बढ़ाएंगे। उन्होंने बताया कि सम्मानित होने वाले खिलाड़ियों में कहलगांव की माहिका कुमारी, आकांक्षा सिंह और परिज्वल कुमार शामिल है, जिसने पिछले कई वर्षों से थांगटा खेल में बिहार को कई बार पदक दिलाया है। चैत्र शुक्ल प्रतिपदा तिथि के अवसर पर वासंती नवरात्र की शुरुआत बुधवार को कलश स्थापना और देवी के प्रथम स्वरूप माता शैलपुत्री की पूजा के साथ हो गई। नौ दिनों तक चलने वाले चैत्र नवरात्र को वासंती नवरात्र के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें मां दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा अलग अलग तिथि में की जाती है। वहीं इसके साथ ही बुधवार को हिंदू नववर्ष विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी की भी शुरुआत हो गई। वहीं चैत्र नवरात्र को लेकर विभिन्न दुर्गा मंदिरों में मंत्रोच्चार, संपुट मंत्र और सप्तशती पाठ से शहर गूंजता रहा। इसके अलावा चैत्र नवरात्र को लेकर bhagalpur के सबौर रानी तालाब स्थित शक्तिपीठ जय महारानी मंदिर प्रांगण से भव्य कलश शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें सैकड़ों महिलाएं सिर पर कलश रखकर गंगा जल भरने के लिए रवाना हुई। जबकि शक्तिपीठ जय महारानी मंदिर को लेकर लोगों का मानना है कि यहां भक्तों द्वारा मां से मांगी गई हर मुराद पूरी होती है।
कलश शोभा यात्रा का ये उद्देश्य है कि समाज को एक सकारात्मक सोच देना है कि हम जो अपनी संस्कृति को भूलते जा रहे हैं उस संस्कृति के प्रति उजागर करना। जैसे में हम अपनी देवी देवताओं जो हमारी माताएं बहनों के प्रति जो आस्था कमी है उस आस्था को और जागृत करना।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की ओर से बुधवार को चैत्र प्रतिपदा हिंदू नववर्ष पर bhagalpur आनंदराम ढंडनिया सरस्वती विद्या मंदिर परिसर से पथ संचलन निकाला गया। इस दौरान गणवेशधारी स्वयं सेवकों ने नगर भ्रमण किया और समाज को संगठित होकर एकजुटता का संदेश दिया। बता दें कि वर्ष उन्नीस सौ पच्चीस में चैत्र प्रतिपदा तिथि के दिन केशव बलिराम हेडगेवार ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की, जिसको लेकर प्रत्येक वर्ष चैत्र प्रतिपदा तिथि को हिंदू नववर्ष पर आर एस एस द्वारा पथ संचलन निकाला जाता है। वहीं बुधवार को काफी संख्या में गणवेश में स्वयं सेवक ने अनुशासन के साथ पथ संचलन में हिस्सा लिया। भारतीय।
के तत्वावधान में सुल्तानगंज प्रखंड के बाद कमरगंज और गनगनिया गांव में स्वर्वेद शोभा यात्रा निकाली गई। भारतीय नववर्ष और चैत्र प्रतिपदा के अवसर पर प्रत्येक वर्ष की तरह इस वर्ष भी बुधवार को स्वर्वेद यात्रा निकाली गई। इसमें काफी संख्या में पुरुष, महिला और युवा श्रद्धालु अपने सिर पर स्वर्वेद लेकर चलते दिखाई दिए, जबकि इस दौरान बाजे गाजे के बीच भक्ति धुनों पर सभी ने अपने गुरु और भारत माता के सम्मान में नारा भी लगाया। स्वर्वेद यात्रा में विहंगम योग संस्थान भागलपुर के प्रमंडलीय मंत्री मनोहर सिंह, भागलपुर अनुमंडल संयोजक अमवेश कुमार, सुल्तानगंज प्रखंड प्रभारी पंकज कुमार और विनय प्रभाकर समेत काफी संख्या में विहंगम योग के अनुयायी, मातृशक्ति और श्रद्धालु शामिल हुए। भागलपुर नाथनगर स्थित सिपाही प्रशिक्षण विद्यालय परिसर से मेला मैदान का एस एस पी आनंद कुमार ने मंगलवार को जायजा लिया। इस दौरान एस एस पी ने मेला मैदान का निरीक्षण किया, जहां उनकी अगुवाई सी टी एस प्राचार्य मिथिलेश कुमार ने की। वहीं निरीक्षण के दौरान एस एस पी आनंद कुमार ने पूरे सी टी एस परिसर का परिभ्रमण किया, जहां उन्होंने दानवीर कर्ण की ऐतिहासिक भूमि एवं सिपाही प्रशिक्षण विद्यालय के इतिहास और उपलब्धि के साथ प्रशिक्षुओं की ट्रेनिंग से संबंधित सुविधाओं की भी जानकारी ली। इसके अलावा एस एस पी ने अंग्रेजों के जमाने के बने सिपाही बैरक सहित अन्य भवनों का निरीक्षण करने के बाद पदाधिकारियों को चैत्र नवरात्र एवं रामनवमी के दौरान सी टी एस मेला मैदान में सुरक्षा एवं विधि व्यवस्था के चाक चौबंद इंतजाम करने का निर्देश दिया। वहीं इसके लिए सिटी डी एस पी अजय कुमार चौधरी को एस एस पी ने कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। एस एस पी के परिभ्रमण के दौरान डी एस पी विधि व्यवस्था डॉक्टर गौरव कुमार सहित काफी संख्या में पुलिस अधिकारी और जवान भी मौजूद रहे। विश्व जल दिवस के अवसर पर बुधवार को संजीवनी गंगा और गंगा मिशन की ओर से विश्व जल दिवस कार्यक्रम का आयोजन पिरपैती बाजार में किया गया। इस दौरान जल संकट विषय पर नाटक के माध्यम से संदेश दिया गया, जबकि सांस्कृतिक कार्यक्रम की प्रस्तुति दी गई। नाटक और नृत्य के माध्यम से लोगों से जल संरक्षण करने की अपील करते हुए कलाकारों ने कहा कि जल हम सभी के साथ तमाम जीवों के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। वहीं संस्था के सचिव मोहम्मद अयाज ने बताया कि विश्व जल दिवस मनाने की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ बिरानवे में ब्राजील के संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन से की गई थी, जिसका उद्देश्य जीव जगत में पानी के महत्व और जल संचयन के प्रति लोगों के बीच जागरूकता लाना है। उन्होंने कहा कि सहजता से मिलने वाले जल के कमी की चिंता अब दुनिया भर के लोगों को सताने लगी है और इसके लिए हम सभी को जागरूक होकर जल संरक्षण और संचयन की दिशा में आगे बढ़ना होगा। साथ ही कहा कि इसके लिए संजीवनी गंगा की ओर से इस बार मानसून के महीने में वर्षा जल संचयन कर धरती के पेट को भरने की कोशिश करते हुए लोगों को भी इसके प्रति जागरूक किया जाएगा।
दिवस है और विश्व जल दिवस के शुभ अवसर पर हम सारे लोगों को बधाई देते हैं।
इस लक्ष्य के और इस उद्देश्य के साथ कि पानी जैसे महत्वपूर्ण चीज़ को बचाना जो है आज दुनिया की सबसे बड़ी मांग हो चुकी है, इसलिए कि पूरी दुनिया जो है भीषण जल संकट से गुजर रही है और कहीं ना कहीं दुनिया जो है तीसरे विश्व युद्ध की ओर बढ़ रही है। तो हम लोगों से अपील करेंगे कि पानी के सारे जो स्रोत हैं, नदियाँ, झरने, कुएं, उसको स्वच्छ रखें और उसे भरा रखने का जो है अभी से प्रयत्न करें। उसी क्रम में आज संजीवनी गंगा ने संस्था के कार्यालय में जंगल पर आधारित जो है जंगल में जल संकट पर एक नाटक का और एक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें बच्चों ने।
भारतीय नव संवत्सर चैत्र शुक्ल पक्ष प्रतिपदा विक्रम संवत दो हज़ार अस्सी के अवसर पर बुधवार को आनंदराम ढंडनिया सरस्वती विद्या मंदिर परिसर से छात्रों ने पथ संचलन शोभा यात्रा निकाली, जिसमें विद्यालय के शिक्षकों ने भी हिस्सा लिया। इस दौरान शिशु वाटिका के छात्र छात्राओं द्वारा राम दरबार की मनमोहक एवं भव्य झांकी भी निकाली गई, जबकि इसके अलावा पथ संचलन में विद्यालय के स्काउट गाइड, एन सी सी और अन्य छात्र छात्राओं के अलावा विद्यालय के शिक्षक शिक्षिकाओं ने शामिल होकर हिंदू नववर्ष और भारतीय संस्कृति के सम्मान में जय घोष भी किया। वहीं इस दौरान भगवा ध्वज लिए दल के सदस्यों और छात्रों ने वंदे मातरम और भारत माता की जय का जय घोष किया, जबकि विद्यालय से निकाली गई झांकी बोड़ानाथ, नया बाजार, कोतवाली स्टेशन चौक और खलीफाबाग चौक होते हुए पुनः विद्यालय पहुंचकर संपन्न हुई। वहीं पथ संचलन शोभा यात्रा के दौरान राम दरबार की झांकी को देखने के लिए लोग अपने घरों से बाहर निकले, जहां विद्यालय के बैंड के साथ बच्चों को कदम ताल करते देख लोगों ने इसकी सराहना भी की। इधर हिंदू नववर्ष को लेकर विद्यालय के प्रधानाचार्य अनंत कुमार सिन्हा ने कहा कि भारतीय संस्कृति एवं जन जागरण के प्रसार और अपनी संस्कृति की समझ बच्चों के साथ सभी जनमानस के मन में जागृत हो, इसके लिए यह कार्यक्रम महत्वपूर्ण है। साथ ही उन्होंने विद्यालय परिवार के सभी सदस्यों और बच्चों के अलावा सभी को भारतीय नववर्ष की शुभकामनाएं भी दी। नाथनगर स्थित सी टी एस मैदान में B P S memorial cricket tournament का फाइनल मैच खेला गया, जिसमें भारतीय पब्लिक स्कूल की टीम ने मायागंज टीम को अठारह रनों से पराजित कर ट्रॉफी पर कब्जा जमा लिया। वहीं मुख्य अतिथि विजय कुमार यादव समेत अतिथियों के द्वारा फाइनल मैच में गौरव को मैन ऑफ the match का पुरस्कार दिया गया, जबकि मैन ऑफ the series एवं बेस्ट बॉलर का पुरस्कार गोविंदा को मिला। इसके अलावा बंटी सिंह को बेस्ट फील्डर और मुन्ना को बेस्ट बैटमैन का पुरस्कार दिया गया। इधर विजेता और उपविजेता टीम को नगद राशि देकर सम्मानित किया गया। मौके पर पप्पू यादव, भवेश यादव, देवाशीष बनर्जी समेत कई लोग मौजूद थे।
सर कई दिनों से चल रहा है। इनका आज फाइनल मैच है, जो कि bhagalpur की दोनों टीम है, एक मायागंज की टीम है और एक bhagalpur की टीम है। और दोनों टीम मिलके जो है आज फाइनल मैच खेल रहा है। और ये चौदह चौदह ओवर का मैच है और अब शाम में तक ये मैच समापन हो जाएगा। और ये चमचमाती ट्रॉफी पे अब किनका अधिकार होता है ये तो शाम में पता चलेगा। खेल रहे हैं अभी प्लेयर अच्छे, मतलब अच्छा मैच होने की संभावना है। थोड़ा बादल है आसमान में, लेकिन मैच बहुत अच्छी हो रही है।
लेकिन ये जो कार्यक्रम जिनके सौजन्य से हो रहा है, विजय यादव जी के सौजन्य से, ये कि एक ऐतिहासिक परंपरा चालू हुआ है, युवाओं में खेल के प्रति खेल भावना पैदा करना, लोगों के प्रति आपसी भाईचारा पैदा करना। खेल एक ऐसा चीज़ है जो लोगों को एक साथ जोड़ करके मिला करके रखने का काम करता है, लोगों में उत्साह, शक्ति, उत्साह भरने का काम करता है। और ये काम युवा समाज से भी विजय यादव जी कर रहे हैं, जो एक बहुत ही सराहनीय कार्य है।
bhagalpur जगदीशपुर प्रखंड अंतर्गत भवानीपुर देसी पंचायत हड़वा गांव में पानी के लिए हाहाकार मचा हुआ है। गर्मी के दस्तक देते ही लोगों को पेयजल की समस्या सताने लगी है, जबकि गर्मी बढ़ने पर लोगों की परेशानी और बढ़ जाने की बात ग्रामीण कहते दिखे। ग्रामीणों ने कहा कि मार्च माह के शुरू होते ही तेज धूप के साथ प्रखंड के विभिन्न गांवों में पानी की समस्या उत्पन्न होने लगी है, जबकि दूसरी तरफ नल जल योजना की स्थिति भी बेहद खराब रहने के कारण उन लोगों को पेयजल संकट से जूझना पड़ता है। जगदीशपुर प्रखंड अंतर्गत भवानीपुर देशी पंचायत के वार्ड नंबर दो में चार वर्षों से नल जल योजना ठप रहने से पानी के लिए हाहाकार मचा है। बता दें कि चार वर्ष पहले ही नल जल योजना का बोरिंग खराब हो गया है, लेकिन अभी तक बोरिंग को ठीक नहीं कराया गया है, जिसके कारण हड़वा गांव के लोग पानी के लिए तरस रहे हैं। हाल यह है कि लोग नदी खोदकर पानी पीने को मजबूर हो रहे हैं। वहीं इसको लेकर उप मुखिया ममता कुमारी ने बताया कि पानी की समस्या को लेकर उन्होंने उच्च अधिकारियों को शिकायत की है, लेकिन अभी तक समस्या के निदान के लिए कोई पहल नहीं की गई है। इसके कारण गांव वालों को पानी की समस्याओं को झेलना पड़ रहा है। मौके पर मनोहर शाह, अधिवक्ता शशि कुमार, मनीष कुमार, अर्चना देवी समेत काफी संख्या में ग्रामीण मौजूद रहे।
मामला है पानी का त्राहिमाम समस्या है हम लोग के साथ। विगत चार वर्ष से बोरिंग जो हुआ है, अभी तक चार वर्ष से बंद पड़ा हुआ है, बोरिंग ताला लगा हुआ है। इसमें यदि बताया जा रहा है कि यदि ऑपरेटर से बात किया गया है तो बोलते हैं कि यदि हमको तो वेतन नहीं मिला तो हमको कोई मतलब नहीं है, और बता रहे हैं कि यदि इसका बोरिंग ही फेलियर है।
ऑपरेटर से बात किए तो क्या कहा? चार साल से कैसे पानी यानी कि पी रहे हैं?
चार साल से हम लोग पानी पीते हैं। यदि बगल में नचाना नदी है, वहीं से चौड़ी खान के लाया जाता है पाँच सौ मीटर आधा किलोमीटर से।
सर ये तो पहले से है ही, यहाँ पे कुछ दिन तक दिया गया था, लेकिन काफ़ी दिनों से ये बंद पड़ा हुआ है और जिसके कारण से लोगों को बहुत परेशानी भी हो रहा है। सरकार ने तो योजना चलाया था हर घर जल योजना का, लेकिन अभी तक इन लोगों को पानी सही रूप से नहीं मिल पा रहा है। आवाज़ तो जितनी बार आया जाता है, कंप्लेन किया जाता है, मीडिया वाले को भी, जो भी आते हैं जांच में जे ई लोग, उन लोगों को भी बताया जाता है। पब्लिक भी कितनी बार जो है अपना समस्या को हर जगह पे रखे हैं।
हिंदू नववर्ष को लेकर बुधवार को विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ताओं द्वारा जगदीशपुर दुर्गा मंदिर प्रांगण से शोभा यात्रा निकाली गई, जो सनहोला मोड़, योगी पीर, सैनो, कोला नारायणपुर, जगदीशपुर बाजार, अंगारी तरडिया, गोनूदाम, बलुआ चक और चांदपुर समेत दर्जनों गांव होते हुए पुनः जगदीशपुर पहुंचकर संपन्न हुई। इस दौरान सैकड़ों की संख्या में युवक बाइक पर सवार होकर डी जे एवं गाजे बाजे के साथ शोभा यात्रा में शामिल हुए, जहां जय श्री राम और भक्ति संगीत गूंजता रहा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार।